Good morning children. Continuing with the eighth chapter of social science, that is the prairies, the treeless grasslands. तो आगे बढ़ने से पहले एक बार रिवाइज कर लेते हैं हमने पिछले वीडियो में क्या जाना था। तो सबसे पहले हमने जाना था ग्रासलैंड्स के बारे में। तो ग्रासलैंड के बारे में हमने क्या जाना था कि जो लार्ज एरियाज़ हैं जो कि फ्लैट हैं और वो कवर्ड है ग्रास से या कुछ बुशेस के द्वारा यानी कि झाड़ियों के द्वारा और बहुत ही कम ट्रीज से, उसे कहा जाता है ग्रासलैंड्स। और ग्रासलैंड्स कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। सबसे पहला ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स, ये पाए जाते हैं उन एरियाज़ में जो कि क्लोजर होते हैं इक्वेटर से और हॉट रहते हैं थ्रू आउट the year यानी कि पूरे साल तक। इन ग्रासलैंड्स को सवानाज भी बोला जाता है। फिर हमने जाना था टेम्परेट ग्रासलैंड्स के बारे में। ये पाए जाते हैं उन जगहों में जो कि दूर होते हैं इक्वेटर से और टेम्परेट ग्रासलैंड्स को कहा जाता है प्रेरीज। प्रेरीज तो प्रेरीज जो कि ग्रासलैंड्स हैं नॉर्थ अमेरिका के, वो फ्लैट होते हैं और फर्टाइल। फर्टाइल का मतलब मैंने समझाया था बहुत ज़्यादा उपजाऊ होते हैं वो लैंड्स जो कि ज़्यादा से ज़्यादा डोमिनेटेड यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा ग्रासेस होते हैं इन लैंड्स में। और ये एक्सटेंड करते हैं from Texas in USA to southern Saskatchewan in Canada. Important cities इस रीजन में हैं Chicago, Minneapolis, Colorado, Texas and Dallas. फिर हमने जाना था क्लाइमेटिक कंडीशंस के बारे में। तो टेम्परेट ग्रासलैंड्स एक्सपीरियंस करते हैं मॉडरेट वेदर, यानी कि ना ही ज़्यादा गर्म ना ही ज़्यादा ठंड वाली क्लाइमेटिक कंडीशंस इस ग्रासलैंड्स में एक्सपीरियंस किया जाता है। तो वेदर जो होती है वो वार्म होती है कुछ टाइम के लिए ऑफ the year, मतलब कुछ टाइम के लिए ईयर में वार्म रहती है क्लाइमेटिक कंडीशन और कोल्ड रहती है ड्यूरिंग विंटर्स। जो रिवर्स फ्लो करती है थ्रू प्रेरीज उन्हें वो हैं मिसिसिपी एंड मिसूरी। वेजिटेशन में हमने जाना था कि जो प्रेरीज जो ग्रासेस हैं वो काफ़ी टॉल होते हैं उन एरियाज़ में जहाँ पे ज़्यादा मॉइस्चर होता है और उन एरियाज़ में जहाँ पे कम रेनफॉल होती है वहाँ पे ग्रासेस शॉर्ट होती हैं और कुछ एरियाज़ में मिक्स ग्रासेस होती हैं यानी कि कुछ टॉल और कुछ short. So moving ahead in the chapter, आज हम जानेंगे कि प्रेरीज ग्रासेस में की कुछ स्पेशल क्वालिटीज़ होती हैं। वो क्वालिटी है कि वो बहुत ही अच्छे तरीके से एडजस्ट कर जाते हैं, जिसकी वजह से वो सर्वाइव कर जाते हैं हॉट ड्राई समर्स। तो ये प्रेरीज ग्रासेस की स्पेशल क्वालिटी होती है कि वो एडजस्ट कर जाते हैं, जिसकी वजह से वो सर्वाइव कर जाते हैं हॉट ड्राई समर्स में। और उनके पास डीप रूट्स होती हैं जो कि डीप इनसाइड the soil जाते हैं वाटर की खोज के लिए। और उनके लॉन्ग नैरो लीव्स होते हैं जो हेल्प करते हैं कि जो वाटर की लॉस जो होती है वो कम हो कंपेयर टू लार्जर ट्रीज़ की। और अगर कभी जो प्रेरीज़ के जो ग्रासेस हैं वहाँ पे अगर आग लग जाती है तो जो नेटिव ग्रास यानी कि जो वहाँ के जो एक्चुअल ग्रास हैं वो फिर से दोबारा ग्रो करने लग जाते हैं उसी के अगले साल में, अगले साल तक। इसकी कारण क्या है? इसका कारण क्या है इसके पीछे? इसका कारण है कि जो रूट्स होती हैं वो डीप अंडरग्राउंड जाती हैं, जिसकी वजह से वो जो रूट्स होते हैं वो मरते नहीं हैं। जब वहाँ पे फायर अगर ग्रासेस में लग जाए तो और वो फायर उनके स्टेम्स तक भी अगर पहुँचती है तो रूट्स प्रिवेंटेड हो जाते हैं, रूट्स बच जाते हैं, इसलिए वो दोबारा उसको जो प्रेरीज़ के जो ग्रासेस हैं वो दोबारा ग्रो कर जाते हैं। और बहुत ही कम प्रेरीज़ आज सर्वाइव करते हैं। इसके पीछे कारण क्या है? रीज़न है कि जो डोमेस्टिक एनिमल्स है वो बहुत ज़्यादा जो ग्रासेस को खा जाने की वजह से जो ज़्यादातर जो टॉलर ग्रासेस हैं वो मर चुके हैं। और जो प्रेरीज़ हैं वो, वो उनको पाया जाता है आइडियल यानी कि सूटेबल एग्रीकल्चर के लिए। क्यों? क्योंकि जो सॉइल होती है वो काफ़ी ज़्यादा डीप होती है और फर्टाइल यानी कि उपजाऊ होती है। और प्रेरीज़ के जो ग्रासेस होते हैं वो सॉइल को टाइटली होल्ड करते हैं एक एक जगह में, जिसकी वजह से सॉइल इरोजन भी कम होता है। आज के टाइम पे ज़्यादातर प्रेरीज़ को कन्वर्टेड कर दिया गया है फार्म्स एंड रैंचेस के रूप में। रैंचेस का मतलब लार्ज फार्म्स। और जो ज़्यादातर लैंड है उनको यूज़ किया जाता है ग्रेन्स ग्रो करने के लिए, जैसे कि कॉर्न, वीट एंड बार्ले। अब हम जानेंगे वाइल्ड लाइफ के बारे में। तो एनिमल्स जो रहते हैं प्रेरीज़ में, उन्होंने भी अपने आप को एडजस्ट कर लिया है विंडी एनवायरनमेंट में, जहाँ पे बहुत ही कम ट्रीज़ होती हैं। विंडी एनवायरनमेंट यानी कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा हवाएँ चलती हैं, और उन्होंने एडजस्ट कर लिया है जो टेम्परेचर के जो डिफरेंसेस हैं उनके साथ भी। जैसे कि जो एक्सट्रीम हीट होती है समर्स के टाइम पे और विंटर्स में भी जब काफ़ी ज़्यादा कोल्ड रहती है, तो ये सारे जो डिफरेंसेस हैं क्लाइमेटिक कंडीशंस की, वो जो वाइल्ड लाइफ एनिमल्स हैं उन्होंने अच्छे से अपने आप को एडजस्ट कर लिया है इसके साथ। और ग्रासलैंड्स शेल्टर नहीं प्रोवाइड करते हैं, पर वो प्रोवाइड करते हैं बहुत सारा ग्रास जो कि फूड के तौर पे हर्बीवोरस एनिमल्स के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। हर्बीवोरस एनिमल्स वो होते हैं जो डिपेंडेंट होते हैं प्लांट्स के ऊपर।
और जो एनिमल्स जो प्रेरीज में हैं, जो पाए जाते हैं, वो हैं बाइसन एंड एंटीलोप्स। और ये प्लांट ईटिंग मैमल्स होते हैं और जिनके पास लॉन्ग लेग्स होते हैं, जिसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा जल्दी रन कर पाते हैं। डॉग्स, फॉक्सेस, एल्क्स, कोयतो, coyote, black footed ferret, bobcats, red fox, rattlesnakes, ये कुछ और एनिमल्स हैं जो पाए जाते हैं इस रीजन में। अब हम जानेंगे नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में। तो प्रेरीज में भी ग्रेट रिजर्व्स है, यानी कि ग्रेट सोर्सेज है पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे ऑयल रिफाइनरीज भी पाए जाते हैं इसकी वजह से। और कोल को भी निकाला जाता है, माइन करना यानी कि निकाला जाता है काफ़ी ज़्यादा संख्या में या ज़्यादा मात्रा में। और क्योंकि ये रीजन काफ़ी ज़्यादा विंडी है, यानी कि बहुत ज़्यादा हवाएं चलती हैं, तो इसी के वजह से विंड मिल्स जो कि एक मेजर सोर्स हैं जिसके थ्रू विंड पावर या विंड एनर्जी का इस्तेमाल यूएस में किया जाता है। सो स्टूडेंट्स, आज हमने क्या जाना? आज हमने जाना कि जो प्रेरीज के ग्रासेस होती हैं उनमें स्पेशल क्वालिटी होती है जिसकी वजह से वो सर्वाइव कर जाते हैं ड्यूरिंग हॉट ड्राई समर्स। और उनके पास डीप रूट्स होती हैं जो कि डीप इनसाइड द सॉइल जाते हैं वाटर की खोज के लिए। प्रेरीज को काफ़ी ज़्यादा सूटेबल माना गया है एग्रीकल्चर के लिए, क्योंकि जो सॉइल होती है वो काफ़ी ज़्यादा डीप होती है और फर्टाइल होती है। और प्रेरीज के जो ग्रासेस होते हैं वो सॉइल को टाइटली होल्ड करते हैं एक जगह में, जिसकी वजह से सॉइल इरोजन भी कम होता है। ग्रासलैंड्स प्रोवाइड नहीं करते हैं शेल्टर्स शिकारियों के लिए, पर वो प्रोवाइड करते हैं, प्रीडेटर्स का मतलब होता है शिकारी, और पर वो बहुत ज़्यादा ग्रास प्रोवाइड करते हैं हर्बीवोरस एनिमल्स के लिए। और जो कुछ एनिमल्स यहाँ पे पाए जाते हैं वो हैं dogs, foxes, black footed ferret, कुछ एनिमल इस तरीके के कुछ एनिमल्स हैं जो पाए जाते हैं इस रीजन में। फिर नेचुरल रिसोर्सेज में हमने जाना कि प्रेरीज में काफ़ी रिजर्व्स हैं पेट्रोलियम और नेचुरल गैसेस के, आ, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा ऑयल रिफाइनरीज हैं इस रीजन में। और कोल को भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में माइन किया जाता है, यानी कि निकाला जाता है। और क्योंकि ये रीजन काफ़ी ज़्यादा विंडी है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा हवाएं चलती हैं, तो विंड मिल्स का भी इस्तेमाल किया जाता है जो कि मेजर सोर्स है wind power in US. So students, this is the end for today's learning video. Please go through this video. Thank you.